तो भाई zebronics के laptop लॉन्च हुए और मेरा कमेंट सेक्शन भरपूर पूरा कि भैया आप कब रिव्यू करोगे? laptop वाले भैया है ना, तो भाई रिव्यू करना तो बनता था। तो भाई zebronics ने अपने laptops लॉन्च कर दिए हैं एनबीसी सीरीज के, जिसके अंदर आपको फाइव मॉडल्स मिल जाएंगे, one S, two S, three S, four S, five S, full number बाजी एकदम। एंड इसके अंदर आपको इलेवंथ जनरेशन प्रोसेसर और ट्वेल्थ जनरेशन प्रोसेसर वाले ऑप्शंस मिल जाएंगे। एंड इन laptops की starting pricing is only twenty seven nine ninety, जो I three eleven generation वाला है, और i7 twelve generation वाली की pricing fifty nine ninety only. भाई i seven twelve generation fifty thousand के आसपास कभी नहीं मिलता, zebronics ने दे दिया। और zebronics पहला इंडियन ब्रांड है जिन्होंने laptop के अंदर डॉल्बी एटमॉस को इंट्रोड्यूस किया है, और वो भी इस प्राइस पॉइंट पे। तो डब्बा खोलते हैं और देखते हैं कितने इंटरेस्टिंग है laptop. तो भाई यहाँ पे कुछ इस तरीके का डब्बा हमारे को मिल जाएगा, व्हाइट कलर का, यहाँ लिखा है zebronics, और इन्होंने laptop से बना रखा है पूरा जेड, फुल क्रिएटिविटी भाई साहब। और यहाँ पे जैसे हम डब्बा खोलेंगे, यहाँ पे लिखा भैया ऑलवेज अहेड, सबसे आगे रहना जिंदगी में <laughs> तभी तरक्की हो पाएगी। और भाई ये निकल जाता है हमारा laptop. भाई लुक देख रहे हो क्या सुंदर है, फुल एकदम प्रोफेशनल वाली बातचीत। और डब्बे के अंदर से हमारे को 65 वॉट का टाइप सी चार्जर हमारे को यहाँ पे मिल जाता है। उसके अलावा एक क्विक स्टार्ट गाइड और यूजर मैनुअल के लिए क्यूआर कोड, एंड साथ में साटा एसएसडी का एनक्लोजर भी मिल जाएगा फॉर फ्यूचर अपग्रेड, जो अभी आपको आगे बताता हूँ। तो भाई यहाँ पे हमारे को कुछ ऐसा laptop मिल जाता है, ऊपर zebronics का लोगो बन रखा है जो हमारा ग्लॉसी फिनिश में है, बाकी laptop हमारा मैट फिनिश में है, और जिसकी टॉप लिड है ना वो हमारे को मेटल में मिलती है। एंड टॉप लिड फ्लेक्स भी अगर आप देखोगे तो भाई ना के बराबर है। एंड यहाँ पे अगर आप कीबोर्ड फ्लेक्स देखोगे तो भाई वो भी ना के बराबर है। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी सॉलिड है laptop की। एंड मैं क्लोजली साइड में देख रहा था, इसके अंदर सिल्वर क्रोम फिनिश भी है साइड में। और उसके अलावा जो इंटरनली laptop है पूरा का पूरा पॉलीकार्बोनेट बिल्ड में है, ऊपर डॉल्बी एटमॉस की ब्रांडिंग है, इधर इंटेल की ब्रांडिंग हो रखी है, और सामने स्क्रीन के नीचे हमारे को zebronics की ब्रांडिंग मिल जाएगी। एंड यहाँ पे laptop का वेट डिस्ट्रीब्यूशन बढ़िया है, एक हाथ से आराम से ओपन हो जाता है। एंड मैक्सिमम 180 डिग्रीज तक आप इसकी टॉप लिड को खोल सकते हो, फुल एकदम सीधा सीधा मामला। एंड यहाँ पे जो स्क्रीन वॉबल है वो हमारे को थोड़ा सा ज्यादा मिलता है। और उसके अलावा नीचे से laptop हमारे को कुछ ऐसा मिल जाता है, और बॉटम से भी ये मेटल बिल्ड में है laptop. एंड इस laptop में हमारे को तीन कलर ऑप्शंस मिलते हैं, एक ब्लू कलर है, एक मिडनाइट ब्लू कलर है, एक स्पेस ग्रे कलर है। एंड हमारे पास जो कलर है ये मिडनाइट ब्लू है। एंड दूसरे कलर्स भी अगर आप देखोगे ना भाई सारे कलर्स मेरे को बढ़िया लगे, एकदम प्रोफेशनल से और काफी अट्रैक्टिव से हैं। और जैसे कि ये thin & लाइट सीरीज वाला laptop है, अंडर टू केजीज इनका वेट होता है, वन पॉइंट सेवन केजीज के आसपास का वेट है, जो कि ज्यादा भारी फील नहीं होता, तो आपके कंधों पर ज्यादा जोर नहीं आएगा अगर आप इसको उठा के ऑफिस या कॉलेज वगैरह जाते हो। पतला दुबला मामला। एंड अब थोड़ी तकनीकी बातें कर लेते हैं। जो वेरिएंट हमारे पास आया है इसके अंदर हमारे को Intel core i five twelve thirty five U processor मिलता है, जो हमारा टेन कोर ट्वेल्व थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। टू पी कोर्स मिल जाएंगे, एट ई कोर्स मिल जाएंगे, फोर पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज की टर्बो फ्रीक्वेंसी हमारे को यहाँ पे मिल जाती है। एंड यहाँ पे Intel UHD onboard graphics हमारे को मिल जाएंगे, जो हमारा आईजीपीयू होता है, डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड नहीं है इस laptop के अंदर, क्योंकि thin & लाइट सीरीज वाले laptop है। एंड इस laptop के अंदर सिक्सटीन जीबी रैम है, D D R four thirty two hundred megahertz clock speed वाली, वो भी सिंगल चैनल में, यानी कि एक स्लॉट फ्री है। फ्यूचर में अपग्रेड कराना हो तो थर्टी टू जीबी तक आप इसको अपग्रेड कर सकते हो, जो कि भाई अच्छी खासी बात है thin & लाइट laptop के हिसाब से। एंड यहाँ पे फाइव वन टू जीबी की साटा एसएसडी मिलती है इसके अंदर, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड हमारे को फाइव हंड्रेड एमबीपीएस के आसपास मिलेगी। मैं वैसे इसके अंदर एनवीएमई एसएसडी एक्सपेक्ट कर रहा था, क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री चल रहा है, साटा एसएसडी अब यूजुअली मिलती नहीं है laptops के अंदर। एंड कनेक्टिविटी के मामले में डुअल बैंड वाईफाई मिल जाएगा, साथ में ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट जीरो हमारे को मिलेगा। एंड कोई भी एमएस ऑफिस आपको नहीं मिलेगा इस laptop के साथ। वैसे एमएस ऑफिस के बतेरे जुगाड़ हैं, जैसे सबसे पहला गूगल डॉक्स, वहां पे सब कुछ हो जाता है। उसके अलावा आप समझदार हो, यहाँ बोल नहीं सकते।
नहीं बोल सकती थी।
और अपग्रेड ऑप्शंस के मामले में वन एस और टू एस के अंदर आपको extra M dot two SATA S S D slot मिलेगा, जिसके अंदर आप एक एस एस डी ऐड कर सकते हो फाइव वन टू जीबी तक। एंड जो थ्री एस फोर एस और फाइव एस है, इसके अंदर भी एक एक्स्ट्रा स्लॉट मिलेगा, लेकिन टू पॉइंट फाइव इंचेस वाला साटा एस एस डी वाला स्लॉट ही है, इसके अंदर आप वन टीबी तक मैक्स ऐड कर सकते हो। एंड जैसे कि हमारा फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस का laptop है तो फुल साइज का कीबोर्ड हमारे को यहाँ पे मिलता है, नमपैड इंक्लूडेड है। एंड भाई पर्सनली बताओ कीबोर्ड की टाइपिंग फील मेरे को बढ़िया लगी, लाइक जिस प्राइस पॉइंट पे laptop आते हैं। बस एक ड्रॉबैक मेरे को लगा, बैकलिट कीबोर्ड नहीं है। अगर बैकलिट होता ना तो ऐसा होता था खाने पर धनिया डाल देते हैं, वो एकदम मजा सा आता देख के। लेकिन सबसे ज्यादा मजा आया मेरे को इसके ट्रैक पैड से। भाई इतना बढ़िया, इतना बड़ा ट्रैक पैड है ना। एक तो इसके ट्रैक पैड के ऊपर ना मैट फिनिश है, जिसकी वजह से हमारी फिंगर काफी स्मूथली मूव हो जाती है। एंड यहाँ पे सारे जेस्चर्स वगैरह को ये सपोर्ट करता ही है। और हमारे को यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है इसके अंदर, और फिंगरप्रिंट स्कैनर इसका काफी फास्ट, एकदम उंगली लगाओ कट से laptop अनलॉक हो जाता है। एंड ये laptop भाई छेदों के मामले में भरपूर, आई मीन पोर्ट्स यार। राइट साइड में हमारे को एक केंसिंगटन लॉक मिल जाएगा, हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो मिल जाएगा, R J forty five LAN port तक भी हमारे को इसके अंदर मिल जाता है। थिन फॉर्म फैक्टर वाले laptop में usually R J forty five वाला पोर्ट होता नहीं है। एंड उसके अलावा USB 2.0 type A port मिल जाएगा, एक माइक्रो एसडी कार्ड वाला स्लॉट भी मिल जाएगा। एंड लेफ्ट साइड में हमारे को एक टाइप सी पोर्ट मिलता है, जो सिर्फ टाइप सी पोर्ट है, डेटा ट्रांसफर को ये सपोर्ट नहीं करता। दो USB 3.2 जेन 1 टाइप ए वाले पोर्ट मिलते हैं। और यहाँ पे हमारे को फुल साइज का HDMI 2.0 का पोर्ट भी मिल जाता है। हमने 4K डिस्प्ले से कनेक्ट करा था, 4K 120 हर्ट्ज को ये सपोर्ट कर रहा था। तो अगर आप 4K टीवी वगैरह से कनेक्ट करना हो या मॉनिटर वगैरह कनेक्ट करके ट्रेडिंग व्रेडिंग वाला सेटअप बनाओगे तो HDMI से डिस्प्ले आप एक्सटर्नली कनेक्ट कर सकते हो। एंड यहाँ पे हमारे को USB 3.2 जेन 1 टाइप सी पोर्ट भी मिलता है, जो फास्ट स्पीड डेटा ट्रांसफर को भी सपोर्ट करता है। और ये वाला टाइप सी पोर्ट भी डिस्प्ले आउटपुट को सपोर्ट करता है, यानी कि एक साथ दो डिस्प्ले का आउटपुट आप इस laptop से ले सकते हो। फुल एकदम हर्षद मेहता वाइब्स। <laughs> लेकिन ये वाला जो टाइप सी पोर्ट है ना, ये पावर डिलीवरी को सपोर्ट नहीं करता, लाइक आप इससे चार्जिंग नहीं कर सकते, चार्जिंग के लिए ऊपर वाला टाइप सी पोर्ट है। और इस laptop के अंदर हमारे को 15.6 इंचेस की फुल एचडी डिस्प्ले मिल जाएगी, यानी कि 1080p वाली डिस्प्ले है। 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट हमारे को मिलता है, आईपीएस पैनल है, एंटी ग्लेयर वाली डिस्प्ले है। एंड कलर गैमेट के मामले में बेसिक डिस्प्ले है। 46% एनटीएससी हमारे को मिलेगी, which is equal to 64% sRGB। And brightness भी यहाँ पे हमारे को 265 निट्स की मिल जाती है, जो कि सही है। यूजुअली 30,000 से लेके 50-60,000 तक के laptop में इस टाइप की ही डिस्प्ले मिलती है। एंड अगर इसके डिस्प्ले को कंक्लूड करूँ तो यहाँ पे बेसिक काम आप सब कर सकते हो, ओटीटी वगैरह देखना हो, यूट्यूब वगैरह देखना हो, बेसिक gaming वगैरह आपको इसके ऊपर करनी हो। वैसे गेम टेस्ट करें हमने, अभी आपको आगे दिखाता हूँ। कलर एक्यूरेट टास्क आप इसके ऊपर नहीं कर पाओगे, लाइक फोटोशॉप ये रन करवा देता है, अभी परफॉर्मेंस सेक्शन में आपको बताऊंगा। लेकिन डिस्प्ले 46% एनटीएससी के साथ आती है, तो डिस्प्ले कलर एक्यूरेट नहीं हुई। फॉर एग्जाम्पल आप किसी क्लाइंट के लिए काम कर रहे हो, आपको कलर ग्रेडिंग करके देनी है कुछ फोटोज की, तो इसके अंदर वो एक्यूरेसी आपको नहीं मिलेगी, आपको एक्सटर्नल मॉनिटर लगा के वो काम करना पड़ेगा, जिसके अंदर आपको एटलीस्ट 100% एस मिले। और ये कुछ ऐसा इसका वेबकैम टेस्ट है और माइक भी laptop का यूज हो रहा है। यहाँ पे 720p वाला वेबकैम मिलता है। वेबकैम की क्वालिटी ओके ओके साइड है, लाइक ये लाइट कंट्रोल वगैरह नहीं कर पा रहा, आप देख सकते हो मेरा चेहरा कितना ओवर एक्सपोज्ड है, हाथ कितना एक्सपोज दिखा रहा है, तो लाइट कंट्रोल आपको मिसिंग लगेगा। लेकिन वही बात है, बेसिक मीटिंग्स वगैरह के लिए चाहिए हो, कुछ क्लासेस वगैरह आप लेते हो तो उसके हिसाब से काम कर जाएगा। माइक की क्वालिटी कैसी लगी मेरे को कॉमेंट करके जरूर बताना।
मेरी रंग दे ललारिया वे।
ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਦੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਨਾਲ।
भाई speaker की वॉटेज तो कहीं पे मेंशन नहीं है, लेकिन speaker की क्वालिटी अच्छी है। लाइक बहुत माइनर सा थंप वाला बेस फील होता है क्लियर है, काफ़ी सेपरेटेड है। लाइक इंस्ट्रूमेंट वगैरह ट्रेबल वगैरह काफ़ी सही सुनाई देती है। और आप मल्टीमीडिया मूवीज़ वगैरह भी देखते हो ना तो भाई वोकल्स वगैरह काफ़ी क्लियर सुनाई देते हैं। एंड ये laptop आता है डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ, यानी कि फुल तगड़ा आउटपुट देने के लिए कैपेबल है। तो अगर आप डॉल्बी एटमॉस वाली डिवाइस से कनेक्ट करोगे लाइक sound bar हो गया speaker सिस्टम वगैरह हो गया तो एक्चुअल डॉल्बी वाला जो आउटपुट आपको मिलना होगा ना, वो ये laptop प्रोड्यूस करने के लिए कैपेबल है। एंड इस laptop में हमारे को मिल जाती है thirty eight point five watt hour की बैटरी, जो कि thin & लाइट laptop के हिसाब से थोड़ी कम है। मेरे हिसाब से 50 वॉट आवर तक की तो कम से कम होनी चाहिए थी, लेकिन इसके अंदर यू सीरीज़ का प्रोसेसर है। यू सीरीज़ वाले प्रोसेसर ना थोड़ी कम पावर ड्रॉ करते हैं कंपेयर टू पी और एच सीरीज़ के प्रोसेसर तो आराम से फोर टू फाइव आवर्स का बैकअप आपको इससे मिल जाएगा, जिसके अंदर आप नॉर्मल फॉर एग्जांपल मूवी देख रहे हो या बेसिक टास्क कर रहे हो मल्टीटास्किंग कर रहे हो स्क्रीन ब्राइटनेस थोड़ी कम कर लोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, आपके लिए बैकअप ज़्यादा मिलेगा। और उसके अलावा अगर आपका यूसेज चेंज होता है तो बैटरी बैकअप थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। एंड अब बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस की। इसके अंदर आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन वाला प्रोसेसर है। सबसे पहले नंबर्स पे नज़र मार लेते हैं। यहाँ पे सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर्स आप देख सकते हो fifty five hundred approx multi core मिल रहे हैं one four seven three single core and उसके बाद हमने गीकबेंच सिक्स निकाला, उसके स्कोर्स आपके सामने है। Then we tested PC Mark ten forty three hundred के आसपास स्कोर निकाल के दे गया भाई, बढ़िया है। और उसके बाद क्रॉस मार्क का बेंचमार्क आपके सामने है, जो आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो। अब तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा भैया i5 के तो आपने बता दिया, अगर हमारे को i7 की परफॉर्मेंस देखनी हो या फिर i3 eleven generation की देखनी हो तो हमारे को नंबर कहाँ से मिलेंगे, ये सिनेबेंच गीकबेंच वगैरह। तो तुम ना नोटबुक चेक वेबसाइट पर जा सकते हो, वहाँ पे वही स्पेसिफिक प्रोसेसर अगर सर्च करोगे ना, वहाँ पे सारे बेंचमार्क आपको मिल जाएँगे। तो आप प्रोसेसर कंपेयर कर सकते हो कि इस वाले प्रोसेसर से i7 कितना बेटर परफॉर्म करेगा या इसके कंपैरिजन में i3 कैसा होगा, वो सारे आप नंबर्स वगैरह से जज कर सकते हो। एंड बात करते हैं इस laptop की ग्राउंड रियलिटी वाली परफॉर्मेंस की, तो इसके ऊपर आप बेसिक लेवल की वीडियो एडिटिंग कर सकते हो, लाइक टेन लेवल की करनी हो, रील्स वगैरह एडिट करनी हो या फिर सिंगल या डबल लेयर की वीडियो एडिटिंग करनी हो, उससे ज्यादा उम्मीद मत करना। ये बेसिकली वर्किंग प्रोफेशनल वाले टास्क के लिए ज्यादा बना हुआ है, जैसे मल्टीटास्किंग करनी होगी, डॉक्यूमेंट्स वाले काम आपको करनी है, मीटिंग्स वगैरह आपको लेनी है, किसी प्रोजेक्ट्स वगैरह पे काम करना है, उन सब कामों के हिसाब से इसका सीपीयू डिजाइन है। एंड मल्टीटास्किंग में करके देख रहा था, इसके अंदर ना भाई हमने बहुत सारी पहले ऐप्स खोली, लाइक पांच छह सात अलग अलग ऐप्स खोल दी। उसके बाद हम ब्राउजर में गए और ब्राउजर में ना बहुत सारे टैब्स खोलते गए खोलते गए खोलते गए खोलते गए। उसके बाद भी ये laptop ना तो क्रैश हुआ ना ही लैग हुआ, क्योंकि ट्वेल्थ जनरेशन प्रोसेसर है इसके अंदर, साथ में सिक्सटीन जीबी रैम है, उसकी वजह से जो हमारी परफॉर्मेंस निकल के आती है ना वो काफी बढ़िया निकल के आती है। एंड अगर आप एक स्टूडेंट और कोडिंग वगैरह के लिए laptop ढूंढ रहे हो तो इसका प्रोसेसर इतना कैपेबल तो है कि बेसिक कोडिंग वगैरह आप इसके ऊपर कर सकते हो। इम्यूलेटर लेवल में थोड़ी बहुत दिक्कत करेगा क्योंकि इसके अंदर ऑनबोर्ड ग्राफिक्स है, डेडिकेटेड जीपीयू नहीं है। अगर आपको इम्यूलेटर लेवल पे लाइक ऐप डेवलपमेंट वगैरह करनी है और स्मूथ एक्सपीरियंस चाहिए तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि एक ग्राफिक्स कार्ड वाला laptop आप लेना। एंड जब यहाँ पे ग्राफिक्स वाली बातें चल रही है तो गेम टेस्ट भी हमने करे हैं इसके अंदर, आप जरा उस पर नजर मारो, फिर हम आगे बात करते हैं। और यहाँ पे हमने टेस्ट किया जी टी फाइव और यहाँ पे रेजोल्यूशन को रखा था हमने टेन एटी पी पे और बाकी सेटिंग्स को रखा था हमने नॉर्मल, मतलब यू सीरीज का प्रोसेसर है और ज्यादा पावरफुल नहीं है तो नॉर्मल सेटिंग पे टेस्ट करेंगे। एंड टेन एटी पी पे नॉर्मल सेटिंग्स पे हमारे को twenty five twenty seven F P S के आसपास मिल रहे थे, जो ठीक ठाक प्लेबल होते हैं, मतलब ज्यादा अच्छे एफपीएस भी नहीं कह सकते, ज्यादा बेकार भी नहीं कह सकते। एंड यहाँ पे ठीक ठाक एफपीएस भी पता है क्यों मिल रहे हैं, क्योंकि सिक्सटीन जीबी रैम है इसके अंदर। उसके बाद मैंने सेम सेटिंग्स रखी लेकिन रेजोल्यूशन को सेवन ट्वेंटी पी कर दिया था। उसके बाद हमारे को बढ़िया प्लेबल एफपीएस मिल रहे थे thirty five to forty FPS के आसपास। एंड इस गेम प्ले से आप अंदाजा लगा सकते हो कि किस टाइप की gaming आप इसके ऊपर कैजुअल वाली बिल्कुल बेसिक वाली आप कर सकते हो, ज्यादा उम्मीद मत रखना। और ये i5 की परफॉर्मेंस है, डेफिनेटली i7 वाला इससे बेटर परफॉर्म करेगा। और यहाँ पे मैंने वैलोरेंट भी ट्राई करके देखा था, लेकिन वो सिक्योर बूट वाला इशू आ गया था। ये वाली जो डिवाइस है ना, ये रिप्रोडक्शन यूनिट थी, तो यहाँ पे सिक्योर बूट को हम ऑन नहीं कर पा रहे थे बायोस में जाके, वरना इसका भी गेम टेस्ट मैं आपको दिखा देता। तो भाई ये था पूरा रिव्यू zebronics की तरफ से प्रो सीरीज laptop का। एंड इसके अंदर आपको पांच वेरिएंट्स मिल जाएंगे, i3 eleven जनरेशन से लेके i7 twelve जनरेशन तक। तो जिस टाइप का आपको काम करना है और कितना आपका पॉकेट साइज है उसके हिसाब से आप अपना laptop चूज कर सकते हो। सारे लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड आपको कैसा लगा zebronics का पहला laptop मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। पसंद आई वीडियो तो लाइक मार देना, पहली बार आए सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।